दस लाख से एक करोड़ तक का लोन आपके बिजनेस के लिए कैसे, जानेंगे इस वीडियो में। हाय एवरीवन, नमस्ते। मेरा नाम है Vidushi and you are watching Josh Money. आज इस वीडियो में हम बात करेंगे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की एक ऐसी स्कीम के बारे में जहां सरकार महिलाओं के लिए अलग अलग स्कीम्स लेकर आती रहती है। इन सभी स्कीम्स का मोटो एक ही रहता है कि इससे औरतों को सामाजिक और आर्थिक रूप से स्ट्रॉन्ग कैसे बना सके। ऐसी ही एक स्कीम का नाम है stand up India scheme. इस स्कीम को गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने खास महिलाओं की फाइनेंशियल हेल्प के लिए साल दो हज़ार सोलह में स्टार्ट किया था। इसकी हेल्प से government schedule caste and schedule tribe और औरतों को दस लाख से एक करोड़ तक का लोन प्रोवाइड करती है, जिसको वो अपने बिजनेस में लगा के अच्छी अर्निंग जनरेट कर सकते हैं। ये स्कीम मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ने स्टार्ट की थी। Stand up India scheme was launched on fifth April two thousand sixteen और इस स्कीम के रूल्स के अकॉर्डिंग एक बैंक की ब्रांच कम से कम दो एंटरप्रेन्योरशिप प्रोजेक्ट्स को फंड करेगा ही करेगा, जिसमें से एक S C S T caste person and the other must be a woman entrepreneur. एक चीज आपको पहले ही क्लियर होनी चाहिए कि इस लोन से मिला हुआ अमाउंट आप अपने पर्सनल यूज में नहीं ले सकते। स्ट्रिक्टली बिजनेस से रिलेटेड काम में ही ये पैसे यूज कर सकते हैं और बैंक आपकी पूरी ट्रांजैक्शन की हिस्ट्री अपने पास रखती है और ये लोन अमाउंट आपके बैंक अकाउंट में नहीं आता, बल्कि बैंक की तरफ से एक रुपे कार्ड मिल जाता है, जिस कार्ड के थ्रू हम अपनी लोन अमाउंट को यूज कर सकते हैं। अब इस लोन को लेने के लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है उसके बारे में हम आगे वीडियो में बात करेंगे, लेकिन उससे पहले एक बहुत जरूरी बात, जब आप इस लोन के लिए अप्लाई करते हैं और अप्रूव हो जाता है, उसके बाद गवर्नमेंट आपको प्री लोन ट्रेनिंग देती है, जिसमें marketing, factoring and facilitating the loan, इन सारी चीजों के बारे में आपको ट्रेनिंग मिलती है। अब अगर इंटरेस्ट रेट की बात करें तो interest rate applicable on the stand up India loan is relevant to banks M C L R, यानी कि marginal cost lending rate three percent tenure premium. इसका टेन्योर सात साल का होता है, मतलब आपको ये लोन रीपे सात साल के अंदर करना होगा, जिसमें मोराटोरियम अठारह महीने का टाइम है। सिर्फ एक चीज आपको ध्यान रखनी होगी कि लोन लेते समय आपको बैंक के पास कुछ कोलैटरल सिक्योरिटी यानी कि कुछ गिरवी रखना होगा। अब बात करते हैं इसके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में। जो भी इस लोन के लिए अप्लाई कर रहा है, सबसे पहली चीज वो या तो S C S T caste से होना चाहिए या फिर वुमन। उसके बाद एज अठारह साल से ऊपर होनी चाहिए। जिस भी बिजनेस के लिए आप ये लोन अप्लाई कर रहे हैं वो प्राइवेट कंपनी, पार्टनरशिप कंपनी या फिर लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप में रजिस्टर्ड होनी चाहिए।
कंपनी का टर्नओवर पच्चीस करोड़ से ऊपर नहीं होना चाहिए। और सबसे इंपॉर्टेंट बात कि जब भी इस लोन के लिए अप्लाई कर रहे हैं या कर रही हैं, वो किसी भी बैंक से डिफॉल्टर मार्क नहीं होना चाहिए। यानी कि अगर आपने इस लोन से पहले किसी भी बैंक से किसी भी टाइप का लोन लिया है और वो पे बैक नहीं किया है तो तब आपको लोन नहीं मिलेगा। अब बात कर लेते हैं डॉक्यूमेंट्स की। Passport size photographs, Aadhaar card, voter I D card, driving licence या फिर पैन कार्ड की जरूरत पड़ेगी I D proof के तौर पर। और एड्रेस प्रूफ के लिए Aadhaar card, driving licence, passport, voter I D card या फिर इलेक्ट्रिसिटी बिल या फिर आपकी प्रॉपर्टी टैक्स की रिसीट का कोई भी डॉक्यूमेंट। उसके बाद प्रूफ ऑफ बिजनेस एड्रेस, अगर पार्टनरशिप कंपनी है तो पार्टनरशिप डीड, तीन साल की बैलेंस शीट। इसके अलावा बैंक अगर कोई और डॉक्यूमेंट मांगता है तो उनकी जरूरत पड़ सकती है। अब आप stand up india के लिए अप्लाई कहाँ कर सकते हैं? तो ये बहुत ही छोटा सा और इजी सा प्रोसेस है। आपको गूगल पर टाइप करना है W W W dot stand up Mitra dot in. थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करने पर लेफ्ट साइड पे हमें दिखेगा अप्लाई here, उस पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही स्क्रीन पे पेज ओपन हो जाएगा जिसमें अपना नाम जो आधार कार्ड पर है टाइप करना है, साइड में ईमेल और उसके साइड में मोबाइल नंबर एंटर करके जनरेट ओ टी पी पर क्लिक करना है। अब जो आपके मोबाइल नंबर पे ओ टी पी आया है वो एंटर करके कंफर्म पे क्लिक करना है और बस आपके एरिया से कोई बैंक ऑफिशियल आपको कांटेक्ट कर लेगा और फॉर्मेलिटीज पूरी करके आपको आपका रुपे कार्ड मिल जाएगा। तो ये है वो पूरा प्रोसेस जिसकी हेल्प से आप अपने बिजनेस के लिए लोन ले सकते हैं। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर हाँ तो हमें कमेंट करके जरूर बताइए। आज की वीडियो में इतना ही, आपसे मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Until then bye bye.